दस सवाल जिनका जवाब विज्ञान के पास भी नहीं है दोस्तों विज्ञान यानि की साइंस आज अपने चरम पर है साइंस की दुनिया में जितनी तरक्की पिछले 100 सालों में की गई है उतनी तरक्की उससे पहले मानव त्यास में आज तक नहीं हुई है लेकिन आज ऐसे बहुत से सवाल हैं जिनका जवाब साइंस के पास भी नहीं है आज किस वीडियो में हम उनी सवालों पर नज़र डालेंगे हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में जिसका नाम है टॉप टेन फॉर एवरिटिंग तो शुरू करते हैं आज का वीडियो जेतना यानि की कॉंशियसनेस इसका जवाब आज तक साइंस नहीं दे पाया है कॉंशियसनेस कैसे बनती है क्या ये हमारे दिमाग के अलग अलग वीजन के कॉंबिनेशन और कॉडिनेशन से बनती है यह हमारे दिमाग का कोई खास हिस्सा इसे conscious हटता है इसका जवाब आज तक science नहीं भी पाली हम सपना क्यों देखते हैं दोस्तों हम सभी सपना देखते हैं यह एक बहुत ही साधारन बात है लेकिन इसे science की निजर से देखा जाए तो यह अब तक एक प्रचीदा सवाल बना कि सपने देखने से यादास्त की संवर्चना और emotion को feel करने की ability बनती है खेर यह बस एक अनुमान है कोई फोज जवाब नहीं है क्या हम इस universe में अकेले हैं लेकिन अकर science की नजर से देखा जाए तो ऐसा बिल्कुर नहीं है ऐसे बहुत से planet होंगे हमारे universe में जिन में life हो सकत लेकिन सवाल ये उठता है कि हमें अब तक इसके बारे में पता क्यों नहीं की और कहीं जीवन है या नहीं जीवन की शुरुआत कैसे हो लेकिन के मताबिक करोणों साल पहले कुछ chemicals ने मिलकर एक ऐसी संवर्चना को बनाया जो खुद का प्रतिरूप यानि की replicate कर सके और कि जीवन की शुरुआत कैसे हुए हमारा यूनिवर्स किस चीज से बना है रग्यानिकों के अमसार हम अपनी यूनिवर्स पर जो कुछ भी देखते हैं जाने की matter जो की पूरी यूनिवर्स का सिर्फ 5% हिस्सा है बाकि इस यूनिवर्स का 95% भाव किस चीज से बना हुआ है यह आज भी पता नहीं लगाया जा सका है हालांके इसको नाम दिया गया है एंटी मेंटर लेकिन इसके बारे में भी किसी को कुछ भी जहनकारी नहीं है क्या पैरलल यूनिवर्स होते हैं दोस्तों यह साइंस का एक बहुती पेंचीदा सवात है अगर हम बिग बैंग और स् खेर कई साइंटिस्ट मानते हैं कि पैरलल यूनिवर्स होते हैं लेकिन साबित करना यह को ना मुझे नहीं होगा दोस्तों ब्लैक होल का आइडिया तो आप सभी कोगा कि यह क्या है जब बहुत सारा मास ग्रैविटी के जरीए एक जगा पर निख़ता हो जाए और एक दोस्तों शेक्डो सालों से इनसान पलिशा खाला रहा प्लिशन यह खिस्टा के शृता आरा मैं कि गर्मद की लाग के से जैसे वह पहले था किसका स्वाब साइंस के नहीं है समंदर की गहराई में क्या है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि हम जितना स्पेस के बारे में और बर्मान के बारे में जानते हैं उतना हम अपने ही धर्ती में मौदूद हैं समंदर के बारे में नहीं जाओं और ये सही भी है तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे रूचक तर्थ और सवाल जिनका जवाब बिज्ञान के पास आज भी नहीं है उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा धन्युक्त